सब्सक्राइब करें मेरे इस यूट्यूब चैनल को और दबाएं बेल आइकन, जिससे आप पाएंगे और महत्वपूर्ण एवं रोचक जानकारियाँ और मेरे सारे नए वीडियोस।
नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा और यहाँ पर आपकी जितनी भी क्वेरी है उसी का डिटेल आंसर रहेगा। तो पहला प्रश्न ये है कि brief description about the personality. तो इसके लिए ओवरऑल पाम रीड करने की सख्त आवश्यकता पड़ती है, लेकिन जब भी फिंगर की लेंथ शॉर्ट होती है तो ये बहुत इमीडिएट वर्क करने की टेंडेंसीज और बहुत ही चुस्ती स्फूर्ति या फटाफट काम करने की योजनाओं को दर्शाता है। तो इस कंडीशन में यह इम्पेशेंट, इम्पल्सिव और quick decision taking skills on the behalf of feeling generate करता है। किसी भी तरह का गैप एक इंडिपेंडेंट पर्सनैलिटी की भी निशानी होता है, तो किसी पर डिपेंडेंट ना होना, अपने मन मुताबिक काम करना, फाइनेंशियल इंडिपेंडेंसी लाइफ में बहुत प्रोमिनेंटली चाहना और फ्रीडम लवर टाइप का नेचर होना, और इन सभी कारणों के अतिरिक्त अधिक खर्चीलापन भी देखने को मिलता है। इसी के बीच सेकंड जो फिंगर इसकी लेंथ अच्छी है तो हार्ड वर्किंग नेचर देता है, खाली बैठना पसंद नहीं करते। लिटिल फिंगर की लेंथ शॉर्ट है तो बचपन से ही स्टेज फियर होता है, मन के अंदर बात को दबाना या बहुत सारे लोगों के सामने अपनी बात को कह ना पाना, और अगर एक समय पर एक से ज़्यादा काम करते हैं तो सभी कामों में देरी, अड़चन, बाधाएं आना। तो ये इंट्रोवर्ट पर्सनैलिटी का निशानी बहुत स्ट्रांगली होता है और यही सबसे मेन कारक भी है आपके लाइफ में डिप्रेशन, टेंशन का। क्योंकि लिटिल फिंगर शॉर्ट होना ख़राब नहीं होता, लेकिन इसके प्रभाव किस तरह आप गेन कर रहे हैं वो सही या गलत होता है। जैसे बहुत लोगों का, अधिकतर लोगों का ही लिटिल फिंगर शॉर्ट हो जाता है, तो तब भी वो लोग अपने लाइफ में इतने प्रॉब्लम फेस नहीं करते, क्योंकि कहीं ना कहीं वे सोशली इंगेज हो रहे होते हैं। सोशली अगर नहीं भी हो रहे हैं तो भी प्रकृति से इन्वॉल्वमेंट उनका हो रहा है, और अगर वो भी नहीं हो रहा है तो आइसोलेशन में भी रह करके वो खुश हैं, क्योंकि वो रिसर्च कर रहे हैं, प्रैक्टिसेस कर रहे हैं, वो आइसोलेशन को बहुत अच्छा मान रहे हैं ग्रोथ करने के लिए। लेकिन आपके केस में क्या है कि आपकी जो माइंड लाइन है वो प्योरली डिक्लाइन है, और डिक्लाइन, डिक्लाइन माइंड लाइन वाले जातक को हमेशा लोगों की ज़रूरत पड़ती ही है। रीज़न ये होता है क्योंकि चंद्र जो कारक है वो बाहरी दुनिया लोगों का है। यहाँ से अगर bhagya rekha भी शुरू हो तो भी कहा जाता है कि ऐसे जातकों को जन्म स्थान से दूर ही प्रगति मिलेगा। मस्तिष्क रेखा वहाँ जा रही है, यानी आप ग्रेट इमे-, आपके अंदर ग्रेट इमेजिनेशन है, ग्रेट थिंकिंग कैपेबिलिटी है, आप डे ड्रीमर टाइप के इंसान हैं, हर बात के जड़ तक जाना पसंद करते हैं। आपको किसी से कन्वर्सेशन करना है तो दो पाँच मिनट के बाद आप कॉल पे कर ही नहीं सकते, आपको पूरा घंटा भर चाहिए मिनिमम, क्योंकि जो मून है वहाँ पर जब माइंड लाइन जा रही है तो बहुत ही डिटेल में बातें कहना, सुनना, बताना, समझना पसंद करते हैं। तो अधिकतर मामलों में ऐसे जातक UPSC डेफिनेटली लेते हैं, एमबीए करते हैं, एमबीबीएस भी करते हैं, यानी वो, वह सारी पढ़ाई करते हैं जो जिसमें बहुत एक्सट्रीम लेवल की थ्योरी हो या इमेजिनेशन हो या रिसर्च हो। तो UPSC जो आप कर रहे हैं उसके हिसाब से माइंड लाइन ठीक है, लेकिन जो यूटिलाइजेशन है, जो एनर्जी का यूटिलाइजेशन है वो कहीं ना कहीं सही नहीं है। यही रीज़न भी है कि कहीं ना कहीं आपको बाहरी दुनिया लोगों से बातचीत करते समय, अपोजिट जेंडर से इंटरेक्ट करते समय हिचकिचाहट, घबराहट भी महसूस होता है। थर्ड एंड फर्स्ट फिंगर की लेंथ में थर्ड फिंगर की लेंथ स्ट्रॉन्ग है, जो रिस्क टेकर बनाती है, तो कोई नया काम शुरू करने से पीछे नहीं हटते। क्रिएटिव पर्सनैलिटी होता है तो अपने तरीके से काम करना पसंद करते हैं। देखा जाए तो आप ज़िद्दी भी हैं और इमेजिनेटिव भी हैं और मल्टीपल थिंकर भी हैं, क्योंकि बहुत सारी ब्रांचेस माइंड लाइन से निकल रही है, तो इस कंडीशन में अलग-अलग प्रकार के काम करते रहना या वैरायटी में काम करते रहना पसंद करते हैं। अगर एक ही तरीके का काम लगातार कर रहे हैं तो बहुत जल्दी बोर हो जाएंगे, कंसिस्टेंसी में काम नहीं होगा, एनर्जी लॉस हो जाएगा। इसलिए अपने इंटरेस्ट, पैशन, हॉबी को फॉलो करिए और मल्टीपल वर्क करने की प्रेफरेंस करिए। मल्टीटास्किंग नेचर नहीं रखना है क्योंकि इससे मरकरी डिस्टर्ब होंगे। मल्टीपल अगर टारगेट रख लिया तो मरकरी बहुत डिस्टर्ब हो जाएंगे। ये एक रखना है कि आप अगर बोर किसी भी चीज़ से हो रहे हैं तो उसमें अपग्रेडेशन करिए और कोई नए तरीके का काम करिए उसी से रिलेटेड, ताकि बहुत जल्दी बोरियत वगैरह आपको फील ना हो। क्योंकि ये जो माइंड लाइन है ये प्योर क्रिएटिव मेंटेलिटी की निशानी होती है। और अगर आप जैसे जातक बहुत स्ट्रिक्ट रूल या रेगुलेशंस के साथ स्टडी भी कर रहे हैं, लाइफ स्टाइल जी रहे हैं, तो आप इस, आप अपने नेचर के विरुद्ध होकर के काम कर रहे हैं। आपका नेचर तो ये है ही नहीं। आपका नेचर है नई नई चीज़ें एक्सप्लोर करना, नई नई चीज़ें दुनिया के सामने रखना, नए नए तरीके से काम करना, नई नई तरीके से अपनी बात को कहना, सोचना, विचारना। तो आपने अगर फ्री will ही नहीं दिया अपने आप को तो आप कहीं ना कहीं स्टक हो गए, और जो जातक स्टक होते हैं उन्हीं को क्लिनिकल डिप्रेशन, एंजाइटीज़, डिप्रेशंस, ये सारी चीज़ें आती हैं। तो कहीं ना कहीं आपने अपने ऊपर इतना कठोरता रख लिया है, चाहते या ना चाहते हुए भी, कि अपने सारे इंटरेस्ट, पैशन, हॉबी या मन लायक सभी तरह के काम को इग्नोर कर दिया है। और अगर करते भी हैं वो सारे काम तो बहुत प्रेशर होकर के करते हैं। तो UPSC या कोई भी एग्ज़ाम बहुत प्रेशर में नहीं निकलता है, ये एक्सट्रीम विजडम या नॉलेज लक के बिहाफ पे भी निकलता है। आपके केस में जो लक की बात अगर हम करें तो उसमें कमी है ही कहाँ। लक लाइन सीधे के सीधे यहाँ से निकल के आपके सैटर्न को टच कर गया है, तो मून से निकला लक लाइन सैटर्न को टच कर रहा है, यानी मन का तो आपका सारा काम हुआ है। आपका, आप कह नहीं सकते अपने लाइफ में कि आपने ये चीज़ चाहा और ये चीज़ आपको नहीं मिला। सुख सुविधाओं के बारे में या रिसोर्सेज के बारे में लोगों का भी सपोर्ट मिलेगा और आगे सक्सेस भी बहुत अच्छा है। थोड़ा सा पेशेंस रखना है, लाइफ स्टाइल को सुधार, थोड़ा सुधारना है। पाम का स्ट्रक्चर आपका रेक्टेंगुलर है, आप अपने सराउंडिंग एनवायरनमेंट से ईजिली इन्फ्लुएंस होते हैं, तो अपना सराउंडिंग एनवायरनमेंट को भी आप देखिए, उसमें क्या ऐसा कुछ है जिससे आप बिल्कुल भी खुश नहीं हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस फील करते हैं। अपने एनवायरनमेंट को सुधारिए, प्रकृति के निकट होइए, थोड़ा अकेले में घूमना, अकेले में खुद को समय देना, अच्छे इन्वायरमेंट सराउंडिंग से बिलोंग करना, रिचुअल्स को फॉलो करना, पॉजिटिव पीपल्स के साथ कांटेक्ट बढ़ाना या पॉजिटिव चीज़ें पढ़ना, ये सारी चीज़ें आप शुरू करेंगे तो आप एक अलग लेवल की एनर्जी और फ्लो पाएंगे अपने लाइफ में, जो आपको पार कर देगी, यानी आपका बेड़ा पार कर देगी। फिंगर के ऊपर भी आपकी सीधी खड़ी रेखाएं हैं, लेकिन उसी के बीच आड़ी रेखा भी है। तो आप फ्रेंडली नेचर के हैं, लेकिन कहीं ना कहीं छोटी-छोटी बातों पर ओवर रिएक्ट कर देते हैं, बुरा मान जाते हैं, एग्रेशन में आ जाते हैं, इसलिए रिलेशंस लंबा टिक नहीं पाता है। और जो थंब का साइज़ है वो शॉर्ट है, तो इस कंडीशन में बहुत इमीडिएट डिसीजंस लेना, प्लानिंग्स करना, चेंजेस करना, यानी शॉर्ट थंब और लॉन्ग थंब में फ़र्क ये होता है कि शॉर्ट थंब वाले बहुत फुर्ती में काम करना पसंद करते हैं, शॉर्टकट अपनाते हैं और बहुत जल्दी हर कुछ चाहिए। और जो लॉन्ग थंब है वो हर बात के जड़ तक जाते हैं, तो वो लोग बहुत ज़्यादा पेशेंस में देखने को मिलते हैं, बहुत डिटेल्ड नॉलेज गेन कर पाते हैं या बहुत ज़्यादा शांत रह पाते हैं। और शॉर्ट थंब क्या प्रॉब्लम दे रहा है कि छोटी-छोटी बातों पर रिएक्ट कर रहे हैं, छोटी-छोटी बातों को लेकर के बैठे हुए हैं। तो इसीलिए थंब को चेंज नहीं किया जा सकता, किसी भी चीज़ को चेंज नहीं किया जा सकता, लेकिन नज़रिया तो चेंज किया जा सकता है। तो शॉर्ट थंब की एक अच्छी बात ये भी होती है कि जहाँ पर लोगों को कितने सारे समय लग रहे हैं कोई काम करने में, आप वहाँ चुटकी में भी कर देंगे। तो आ-, आप अपने स्किल्स को, स्पेशलाइजेशंस को, अपने लर्निंग को इंक्रीज़ करिए और अपने उस, उस बीच बीच में अपने इंटरेस्ट, पैशन, हॉबी को फॉलो करते रहिए, प्रकृति के निकट रहिए, एनवायरनमेंट अपना अच्छा कर रखिए। तो ये सारी चीज़ें आपको कंसिस्टेंसी भी लाइफ में दे देगी, तो फिर आपको प्रॉब्लम नहीं आएगा। और UPSC में आपके सफल होने के जो हाईली चांसेस हैं वो 27 और 9 के बीच में है, 27 से 9 के एज के बीच में, क्योंकि उस समय प्रोग्रेस लाइन निकल रही है। और माइंड लाइन की स्थिति की भी बात करें तो वो भी बहुत ज़्यादा शार्प है। शार्प मतलब शार्प मतलब क्लीन माइंड लाइन है। तो माइंड लाइन क्लीन होना यानी पीस, हैप्पीनेस या मेंटल स्टेबिलिटी अच्छी होना, और प्रोग्रेस लाइन या, यानी अपने एफर्ट, मेहनत से ग्रोथ करना, किसी भी तरह का डिज़ायर, एम्बिशन के रिगार्डिंग एफर्ट डालना तो सफलता मिलना। ये दो कॉम्बिनेशन स्ट्रॉन्ग है यहाँ पर। इधर पे आपकी मरकरी लाइन क्रॉस करके गई है करेक्ट इसी समय पर, तो ये मरकरी लाइन आपके लर्निंग को, नॉलेज को और किसी भी काम को लेकर के पैशनेट बनाने के योगों को निर्मित करता है और अर्निंग कैपेबिलिटी भी इंक्रीज़ करता है। तो ये जैसी ही लाइन काट रही है, इसको सपोर्ट में एक और मरकरी लाइन आ रहा है जो मल्टीपल इंटरेस्ट लर्निंग को दर्शाता है और लक लाइन बहुत ज़्यादा सुधर रहा है। तो 27 से 9 के मिड में किसी भी तरह का कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम देना अच्छा रहेगा, यानी UPSC ही, और उस समय आपके जीवन में बहुत ज़्यादा ग्रोथ, प्रोग्रेस देखने को मिलेगा। मैरिज के रिगार्डिंग बात करें तो 29 के बाद में ही आपके लाइफ में पार्टनर जो है जुड़ने वाले रहेंगे, स्ट्रांगली पार्टनर। स्ट्रांगली पार्टनर यानी लाइफ पार्टनर, क्योंकि इस तरह की सपोर्टिव लाइन जो इतनी लंबी चले ये पार्टनर की ही होती है और ये कंफर्म कर रही है कि अभी तक भले ही किसी का सहयोग ना मिला हो, लेकिन 27 के बाद में या 29 के बाद में जो ग्रो आप अपने लाइफ में सेटल एक तरीके से होते दिखाई देंगे, उसके बाद में आपकी लाइफ में अपने लोग प्रोमिनेंटली जुड़ पाएंगे और पार्टनर का भी भरपूर सहयोग मिल पाएगा। पार्टनर और उनके घर परिवार यानी इन लॉज से भी आपको सपोर्ट अच्छा मिलेगा। मैरिड लाइफ आपकी अच्छी है। रीज़न ये है कि एक तो सपोर्टिव लाइन एक्टिव है जिससे लाइफ लाइन को बहुत सपोर्ट मिलता है, यानी किसी तरह का दुख तकलीफ कष्ट परेशानी स्वास्थ्य संबंधी विषय को भी लेकर के नहीं आता। मून लक लाइन का कॉम्बिनेशन है तो सक्सेस आफ्टर मैरिज ही होता है इसमें, और जुपिटर की स्ट्रेंथ अच्छी है तो फ्रूटफुल रिजल्ट आपको मैरिड लाइफ से मिलेगा। हेल्थ के रिगार्डिंग या अभी तक लाइफ में इतना प्रॉब्लम इसलिए भी रहा क्योंकि आइलैंड का साइन लाइफ लाइन पे अवेलेबल है, तो इसने क्या किया कि आपकी एनर्जी को बहुत ज़्यादा ड्रेन करते आया है बचपन से, और एनर्जी को ड्रेन होना का तात्पर्य यह है कि फोकस में कमी होना, अगर फोकस ठीक है तो हेल्थ इशू आ जाना, हेल्थ ठीक हो तो मेंटल पीस हार्म होना, मेंटल पीस भी अगर ठीक है तो फैमिली इश्यूज से गुजरना, अगर वो भी ठीक है तो फाइनेंशियल क्राइसिस देख लेना, अगर वो भी ठीक है तो unnecessarily thought negative thinking generate हो जाना या बेचैनी हो जाना। तो ये चीज़ें आइलैंड में आती ही हैं और आइलैंड आपका ट्वेंटी फाइव सिक्स में ही ख़त्म हो रहा है, इसलिए थोड़ा सा पेशेंस और रखें। इसी साल में अप्रोक्सीमेटली सितंबर के आसपास से ग्रोथ आप अपने लाइफ में देख पाएंगे प्रोमिनेंटली। इसके बाद में ओवर थिंकिंग, कंसिस्टेंसी या कॉन्फिडेंस इश्यूज़ के लिए आपको सन रेमेडी प्रेफर करना चाहिए। सन रेमेडी करने से ये सारे प्रॉब्लम ख़त्म होंगे, डेडिकेशन काम के प्रति बढ़ेगा, कोई भी एम गोल आपका कंप्लीट हो पाएगा। सैटर्न के ऊपर भी आड़ी रेखा मूड स्विंग देती है, इमोशन फीलिंग में फ्लक्चुएशंस देती है। बहुत सारी बातों को मन में ना दबाएं या बहुत सारे इमोशंस को कैरी करके ना चलें। ऑन द स्पॉट अपने इमोशंस निकाल देना और सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठ के योग प्राणायाम करके टहलना सबसे बेस्ट रेमेडी। इसके अलावा कोई रेमेडी है ही नहीं अच्छी। अदरवाइज़ आप किसी मंदिर में डेली विजिट भी कर सकते हैं, रिचुअल फॉलो कर सकते हैं, उससे भी ये सैटर्न इशू ख़त्म होगा। तो mood swing, emotional trouble, emotions fluctuations, इन सारी चीज़ों में सुधार आपके निश्चित रूप से आ पाएगा। तो ये कोई बहुत मेजर इशू ट्रबल नहीं है और ये इसीलिए बहुत जल्दी इन सारी चीज़ों में सुधार हो भी पाएगा। और जहाँ तक हेल्थ इश्यूज़ की बात करें तो ये लास्ट है, ट्वेंटी फाइव एंड हाफ की एज तक लास्ट इशू रहेगा, उसके बाद में आपको हेल्थ इशू नहीं आएगा। रीज़न ये है कि लाइफ लाइन में एक नई एनर्जी आएगी जिससे प्रोग्रेस होगा और सपोर्टिव लाइन एक्टिव हो जाएगा। और जो आप सुबह उठ के टहलेंगे या कोई भी रिचुअल फॉलो करेंगे तो सैटर्न के जो बैड इफेक्ट है कि लाइफ में काम बनते बनते रुक रहा है, पीस एंड हैप्पीनेस नहीं आ पा रहा है, सेटिस्फेक्शन किसी चीज़ से नहीं मिल रहा है, अड़चन बाधाएं बढ़ रही हैं, इन सारी चीज़ों में रुकावट आएगी। तो हेल्थ के रिगार्डिंग भी आप बेफिक्र रहिए, सारे के सारे प्रॉब्लम खत्म होंगे। बस माइंड लाइन डिक्लाइन है तो ध्यान रखिए कि जो इस माइंड में डालेंगे वही विड्रॉल करेंगे। तो इसलिए जितना हो सके positive thinking, positive attitude, positive environment, positive reading, अपने लिए जितना हो सके अच्छे से अच्छा बात करिए कि आपसे अच्छा इस दुनिया में कोई है ही नहीं। सुबह उठते से ही कहिए कि जितना हो सके आज अच्छे से अच्छा काम हो, गर्व महसूस हो, आज का दिन इतना अच्छा बीते। ऐसी ऐसी जब चीज़ें कहना शुरू करेंगे तो ये प्रोग्राम आप कर रहे हैं अपने आप को इंटरनली, तो इंटरनली जो प्रोग्राम करेंगे आउटर वर्ल्ड में उसका जो प्योर रिजल्ट है वो देखने को मिलेगा। बाकी अगेन लक आपका अच्छा है, सक्सेस आप डेफिनेटली हो पाएंगे। थोड़े बहुत बैरियर्स हैं, बैरियर भी उन्हीं को आते हैं जो सक्षम इंसान होते हैं, तो इसलिए ये बैरियर आपकी लाइफ में एक्सट्रीम ग्रोथ, सक्सेस या आपकी प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज़ करने के लिए ही आया हुआ है और इसको ठीक कर लीजिए, रिजल्ट आपके हाथ में आ जाएगा। और वहीं लेफ्ट हैंड में भी देखें तो यहाँ पर भी जो आइलैंड का फॉर्मेशन है वो यहीं तक अवेलेबल है। उसके बाद में लाइफ लाइन जो दूसरी वो एंड हो गई, अनदर स्टार्ट हो गई। तो इस तरीके ओवरलैपिंग होना लाइवलीहुड, लग्जरीज, कंफर्ट को इंक्रीज़ करता है। डिवाइन हेल्प पहले भी थी, आगे भी जुड़ेगी। और लक लाइन की स्टेबिलिटी ठीक है। माइंड लाइन जो आपकी डिक्लाइन है, आप इंटरनली उतने ओवर थिंकर नहीं है, बाहर से कहीं ना कहीं बातों पर ज़्यादा रिएक्ट करने के कारण ओवर थिंक करते हैं। बेचैनी, हड़बड़ी, जल्दबाजी में काम करने से बचिए। ऑन द स्पॉट कोई भी बात कहने या डिसीजंस लेने से बचिएगा। बाकी कोई मेजर इशू नहीं है। माइंड लाइन में बायफोर्क होना बहुत अच्छा होता है, मल्टीपल इंटरेस्ट, नॉलेज और ग्रेट लर्निंग कैपेबिलिटी देता है। हार्ट लाइन पर डबल लाइन चल रही है, बार बार रेखा नीचे जा रही है, अननेसेसरीली एक्सपेक्टेशन एंड होप लगा लेते हैं। प्रैक्टिकल लॉजिकल होना ज़्यादा ज़रूरी है, खुद पे बिलीव करना ज़्यादा ज़रूरी है। दैट्स इट। तो ये थी सबसे महत्वपूर्ण बात है आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।